Welcome to our six chapter. तो रात बीत चुकी थी, सुबह हो चुकी थी। कल की बेबसी ने जो आँसू बहाए थे वह सूख चुके थे। जिन सपनों को लेकर नया व्यवसाय शुरू किया गया था वह सपना टूट गया था। पिछले एक महीने में आर्थिक रूप से कमज़ोर परिवार को संभालने की कोशिश की जा रही थी, पर अचानक से सब कुछ बिखर गया। मनोज चाहता था कि कोई उसके मन में उमड़ घुमड़ रहे तूफान को थाम ले। वह अपने दोस्त राकेश के घर चला गया। उससे बिना भूमिका के अपने मन के क्रोध को राकेश से कहना शुरू किया। जो लोग मेहनत करके ईमानदारी से दो वक्त की रोटी कमाना चाहते हैं, उनको ही पकड़ के थाने में बंद किया दिया जाता है। पुलिस ऐसा सुलूक करती है जैसे हम चोर लुटेरे हों। जिसके पाँच पाँच बसें हैं, पैसा है, क्या सड़क उनके बाप की है? गरीब अपना टेंपो ना चलाए। इतना कहकर मनोज ने राकेश को कल की पूरी कहानी कह सुनाई। राकेश ने मनोज को अधिक गंभीर होते हुए देखा तो माहौल को हल्का करने की कोशिश करने लगा। कोई नई बात बता, ये तो सब जानते हैं, आज तेरे साथ घटना घट गई तो तू परेशान है रहे है, रोज यही लड़ाई झगड़ा है रहे हैं, गरीब ऐसे ही पिस रहे हो है। मनोज के मन का विद्रोह और भड़क गया, पर ये तो गलत है ना, जो ईमानदारी से मेहनत से अपना काम कर रहा है उसे क्यों सताया जाता है। राकेश ने अपने जीवन का व्यवहारिक ज्ञान सपाट तरीके से मनोज को देने की कोशिश की। मनोज, इसलिए आदमी मेहनत कर तो अपने मोड़ा मोड़ियन ने पढ़ाव तो नेता पुलिस से दोस्ती कर लो, तुम्हारे पास पैसा होते तो थानेदार के मुंह पे मारते, तुम्हें नेता विधायक कलेक्टर एसपी जानते तो वे थानेदार से तुम्हारी सिफारिश कर देते, पर तुम हो ठन ठन गोपाल, कोई ना जानतो तुम्हें, न तुम जानते काहू को। मनोज को यह बात, कड़वी बात बिल्कुल पसंद नहीं आई। मतलब पुलिस की कोई जिम्मेदारी नहीं है, झूठे केस न बनाए, गरीबों पर अत्याचार न करे। वह नियम और सिद्धांत की बात ही पकड़े हुए था, लेकिन राकेश ने कठोर सच्चाई उसके सामने रख दी। तेरे जैसे लोग गाड़ीबाजी ना करत, सवारी बिठाने के चक्कर में गोली भी चल जाती है। पिछले महीना जोरा पुलिया पे चली ना हो हती गोली, एक टेम्पो वाले की जांग में गली हती। तू रहन दे, लड़ाई झगड़ा पुलिस कचहरी सड़क पे मारपीट जे ते बस के ना है। मनोज कल की कल से जिस घटना के कारण इतना परेशान था, उस घटना को राकेश ने बहुत ही चलता हुआ रोजमर्रा की घटना मान लिया। पर थानेदार की शक्ल याद करके मनोज को रह रह कर क्रोध आ रहा था। पर मैं इस थानेदार को भूल नहीं सकता।
राकेश भी अपने सिद्धांत पर डटा रहा। तो ना भूल सब थानेदार ऐसे ही होते हैं, राजा हरिश्चंद्र ना होत, कुछ अच्छे भी होंगे जो सही काम करते होंगे, झूठे केस नहीं बनाते होंगे, कानून के रक्षक होंगे। मनोज के मन ने ये कल्पना की। मनोज की व्यथा अंधकार में प्रकाश की खोज कर रही थी। कहीं से वह आश्वासन चाहता था कि न्याय की पक्षधरता अभी जिंदा है, पर राकेश उसे यह तसल्ली किसी तरह देने को तैयार नहीं था। अच्छे थानेदार मैंने तो ना सुने, पर मैंने सुनो है SDM Dushyant सिंह गरीबन की सुन तो है, ईमानदारी से काम करतो है, बड़ी तारीफ सुनी है। तू तो SDM Dushyant सिंह से मिले है, हो सकता है टेम्पो छूट जाए। मनोज को राकेश की सलाह पसंद आई। दुष्यंत सिंह के नाम से उसे उम्मीद दिखने लगी। अब क्या है, जैसे हम लोग भी even I was when I was a kid, तो मुझे लगता था पुलिस देख के छुप जाना, डरना, या अभी भी कि पुलिस रिश्वत लेती है, बट होते हैं कुछ लोग बहुत ज़्यादा ईमानदार। तो यहाँ पे भी राकेश के मन में ऑलरेडी था कि पुलिस वाले होते हैं जो वो ऐसे ही होते हैं, रिश्वत लेते हैं या गलत काम करते हैं। बट कहीं ना कहीं मनोज को लगता था कि कोई ईमानदार भी होते होंगे। जोरा तहसील कार्यालय में भीड़ बढ़ने लगी थी। मनोज और कमलेश अपना टेम्पो छुड़वाने के लिए SDM Dushyant सिंह से मिलने तहसील पहुंच गए। मनोज को समझ नहीं आ रहा था कि वह टेम्पो छुड़वाने के लिए कैसे सिफारिश करेगा। संकोच के कारण उसकी हिम्मत नहीं हो रही थी। दुष्यंत सिंह तो उसकी कमेंट्री की तारीफ कर रहे थे, उसे योग्य मान रहे थे। टेम्पो की सिफारिश करने पर तो उसकी असलियत ही खुल जाएगी। मनोज यह सोच रहा था कि दरबान ने उसे एक पर्ची पकड़ा दी जिस पर अपना नाम और एसडीएम से मिलने का कारण लिखना था। उसने पर्ची पर अपना नाम लिख दिया, लेकिन मिलने का कारण कॉलम में टेम्पो छुड़वाना है ऐसा वह नहीं लिख सका। उसे लग रहा था कि ऐसा लिखने से दुष्यंत सिंह उसे मिलने के लिए अंदर बुलाएंगे ही नहीं। मनोज उनकी नज़र में योग्य ही बना रहना चाहता था, इसलिए उसने अपनी पर्ची पर मिलने का एक अलग ही कारण लिख दिया, करियर और पढ़ाई पर चर्चा करना है। मनोज को लगा कि ऐसा लिखने से दुष्यंत सिंह उसे पढ़ाई में होशियार स्टूडेंट समझेंगे और उससे अच्छे से बात भी करेंगे। उसने सोचा कि मौका मिलते ही वह उनसे टेम्पो छुड़वाने की भी बात कर लेगा। मनोज इसी उधेड़ बुन में गेट पर खड़ा रहा था कि उसे अंदर बुला लिया गया। अंदर उसने देखा कि दुष्यंत सिंह एक ऊंचे डाइस के पीछे बैठे हैं। उनका रीडर आज के केस की फाइलें उनकी टेबल पर रख रहा है। दुष्यंत सिंह ने मनोज को देखकर अपने स्टाफ से कहा, ये मनोज है, जोरा का बेस्ट कमेंटेटर। प्रशासन और वकीलों के बीच होने वाले अगले संडे के बीच में मनोज ही कमेंट्री करेगा। मनोज को उम्मीद नहीं थी कि उसे इतनी इज़्ज़त मिलेगी। उनका, उसका मन गर्व से भर गया। कमलेश भी अपने मन की खुशी छुपा ना सका और फुसफुसाते हुए अपने का, उसके कान में बोला, मुझे लगता है अपने टेंपो छूट जाएगा, एसडीएम तो तो जान तो है। मनोज ने उसे चुप रहने को इशारा किया। तभी दुष्यंत सिंह ने कहा, आज पहली बार कोई मेरे पास बिना सरकारी काम के आया है, नहीं तो यह बंदूक के लाइसेंस, जुआ, सट्टा में पकड़े लोगों को छुड़वाने की सिफारिश के लिए लोग आते हैं। इतना कहकर वह हँसते हुए फ़ाइल देखने लगा। रीडर फ़ाइल की ओर इशारा करता हुआ बोला, सर, यह बागचीनी थाने का केस है शांति भंग करने का। बागचीनी थाने के थानेदार यादव ने शांति भंग करने के अपराध में एक चालीस साल के आदमी को पकड़ लिया था। एक दिन की अरेस्ट के बाद आगे प्रतिबंधात्मक कार्रवाई के लिए उसे एसडीएम कोर्ट में प्रस्तुत किया गया। एसडीएम को यह निर्णय लेना था कि पकड़ा गया व्यक्ति वास्तव में अपराधी है या नहीं। दोनों भाइयों ने देखा कि बागचीनी थाने का थानेदार एसडीएम को सैल्यूट करके खड़ा रहा, बैठा तक नहीं। इसी थानेदार ने टेंपो पकड़ रखा था। इसी थानेदार की शिकायत लेकर दोनों आए थे। एसडीएम ने थानेदार से पूछा, बताइए थानेदार साहब, क्या मैटर है? थानेदार ने कहना शुरू किया, सर, मुलजिम मुकेश ने कल अपने मोहल्ले में अपने पड़ोसी नरेश के घर के सामने देसी कट्टे से दो फायर किए। पुलिस चाहती है कि लोग शांति भंग करने वाले मुकेश को जेल भेज दिया जाए। कोई गवाह है तुम्हारे पास? एसडीएम ने थानेदार से जी सर। गवाह को देखकर दोनों भाई चौंक गए। कमलेश ने मनोज से कहा, जे तो बोई दिनेश है, टेंपू से एक्सीडेंट की झूठी शिकायत इसी ने की थी। अब मैं समझो, जे आदमी तो थानेदार को पालतू कुत्ता है, झूठी गवाही दे के केस बनाव तो मतलब आज को केस भी झूठो है, मुकेश बुरो फंसो। थानेदार तो मुकेश को जेल पहुँचा के मानेगो। आरोपी मुकेश पर दोनों को दया आने लगी। दिनेश ने एसडीएम के सामने अपनी रटी रटाई गवाही दे दी। सर, मैं शाम को मजदूरी करके साइकिल पर जा रहा था, तभी मैंने देखा कि इस आदमी ने एक घर के सामने देसी कट्टे से फायर कर दिया। मनोज की इच्छा हुई कि वह एसडीएम से कह दे कि यह गवाह झूठा और मक्कार है, इसका काम ही है झूठी गवाही देना। थानेदार भी बहुत बेईमान और लालची है, झूठे केस में लोगों को फंसाता है, पर वह कुछ कह नहीं पाया। एसडीएम ने आगे की कार्रवाई जारी रखते हुए आरोपी मुकेश से पूछा, तुम्हें अपनी सफ़ाई में कुछ कहना है मुकेश, या तुम्हें जेल भेज दे?
एसडीएम की बात सुनकर थानेदार के चेहरे पर चमक आ गई, लेकिन मुकेश डर के मारे थर-थर कांपने लगा। घबराए हुए मुकेश ने हाथ जोड़कर निवेदन किया, सर, मैंने कोई अपराध नहीं किया। मेरी पत्नी और बेटी से पूछ लीजिए। एक औरत और सत्रह अठारह साल की लड़की भी कमरे में आ गई थी। औरत ने रोते हुए कहा, हुजूर, ये बिल्कुल निर्दोष हैं। वो तो नरेश ने धमकी दी थी कि इन्हें जेल भिजवा के ही दम लेगा। साल भर पहले नरेश को दस हजार रुपये उधार दिए थे, कई बार मांगने पर भी उसने वापस नहीं दिए। अब पुलिस में फंसाए दे हमें। मनोज को इस केस में अपना केस नजर आने लगा, जिससे बाहर निकलने का कोई रास्ता थानेदार ने नहीं छोड़ा था। औरत की बात सुनकर एसडीएम ने गवाह से पूछताछ शुरू कर दी। गवाह दिनेश, थोड़ा आगे आ जाओ, तुम्हारी शक्ल से ठीक से दिख नहीं रही। दिनेश ने अपनी पतली शुतुरमुर्ग जैसी झुकी हुई गर्दन ऊंची की, पर उसकी आंखें एसडीएम से नहीं मिल पा रही थी। उन्होंने कठोरता से पूछा, गर्दन ऊपर करके जवाब दो, महीने में कितने घरों में चोरी करते हो? दिनेश के चेहरे पर पसीना छलक गया। कुछ देर पहले तक निश्चिंत खड़ा थानेदार भी असहज महसूस करने लगा। मनोज को समझ नहीं आया कि एसडीएम केवल शक्ल देखकर दिनेश की असलियत कैसे जान गए। उनकी तीक्ष्ण बुद्धि और आदमी की पहचान पर मनोज को आश्चर्य हुआ। मुकेश की तरफ इशारा करते हुए एसडीएम ने दिनेश से पूछा, कहाँ गोली चलाई थी इसने? सर, नरेश के घर पर। दिनेश ने कहा, क्या तुम नरेश को पहले से जानते थे? नहीं हुजूर, दिनेश ने जवाब दिया। फिर तुम्हें कैसे पता कि वह नरेश का घर है? दुष्यंत सिंह ने दिनेश से पूछा। इस प्रश्न की सक पकाए दिनेश ने थानेदार की तरफ देखा। थानेदार के पास भी कुछ कहने को नहीं था। दुष्यंत सिंह के सवालों के चक्रव्यूह में झूठा गवाह दिनेश फंस गया था। उसकी कलई खुल गई। मनोज को अब सच्चाई जीतती हुई दिख रही थी। थानेदार की बेईमानी और षड्यंत्र पराजित होता दिख रहा था। दुष्यंत सिंह ने अब थानेदार से कहा, यादव जी, आप भी जानते हैं और मैं भी जानता हूँ, यह केस आपके द्वारा रचा गया झूठा केस है। इस गवाह ने कोई भी घटना होते हुए नहीं देखी, यह झूठ बोल रहा है। इतना सुनते ही मनोज की इच्छा हुई कि खड़े होकर तालियां बजा दे। आज एक ईमानदार सरकारी तंत्र ने एक बेईमानी सरकारी तंत्र को कटघरे में खड़ा कर दिया था। टेम्पो पकड़े जाने से उसके मन में यही बात चल रही थी कि गरीबी और कमजोरों का कौन रक्षक होगा। यदि किसी के पास पुलिस को देने के लिए पैसा नहीं है तो उसे कभी भी थाने में बंद कर दिया जाएगा। आज दुष्यंत सिंह ने गरीबों पर होने वाले अत्याचार को एक झटके में खत्म कर दिया। कोई तो है जो ढाल बनकर खड़ा है सच्चाई के पक्ष में झूठ के विरुद्ध। दुष्यंत सिंह ने अपने रीडर को ऑर्डर लिखवाया, केस समाप्त किया जाता है। मुकेश ने कोई अपराध नहीं किया है, उसे छोड़ा जाए। इस गवाह पर झूठी गवाही का केस चलाने के लिए पुलिस को निर्देश दिया जाता है।
पुलिस विभाग को लिखा जावे कि थानेदार यादव पर फैब्रिकेटेड केस के लिए डिपार्टमेंटल इंक्वायरी चलाई जाए। इतना कहकर उन्होंने केस की ऑर्डर शीट पर साइन करके फ़ाइल रीडर के पास अपने टेबल के नीचे पटक दी। मनोज इस केस को देखकर अभिभूत हो गया। उसे उम्मीद नहीं थी कि इतनी जल्दी कोई व्यक्ति सच और झूठ का निर्णय कर सकता है। इतनी जल्दी किसी झूठे और मक्कार आदमी को सजा मिल सकती है। इतनी जल्दी किसी सच्चे और मजबूर आदमी को न्याय मिल सकता है। वह अपने टेंपो की सिफारिश को भूल गया। वह तो आनंद और आश्चर्य की अलग ही दुनिया में पहुँच गया था। मनोज, तुम अपने कार्य के बारे में बात करना चाहते थे? दुष्यंत सिंह इसके आने का कारण भूले नहीं थे। जी सर, मनोज ने जैसे किसी स्वप्न से जागते हुए कहा, क्या लक्ष्य है तुम्हारा मनोज, तुम क्या बनना चाहता हो? दुष्यंत सिंह ने पूछा। सर, मैं आप जैसा बनना चाहता हूँ। दुष्यंत सिंह के सम्मोहन के जादू में बंधे मनोज के मुँह से निकल पड़ा। पर Tw Fail मनोज को पता नहीं था कि कैसे बनते हैं एसडीएम। वह तो बस उस पद के आकर्षण में बंध सा गया था। बहुत बढ़िया, लक्ष्य हमेशा ऊँचा बनाना चाहिए। अगर कोई ठान ले तो कुछ भी असंभव नहीं। किस क्लास में पढ़ते हो तुम? कुछ देर पूर्व सपनीली डगर पर ले जाने वाले मनोज को दुष्यंत सिंह ने अचानक कठोर कांटे वाले यथार्थ पर ला पटका। सर, अभी अभी बारहवीं की परीक्षा पास की है। मनोज ने अपने आदर्श से झूठ बोल दिया। उसे लगा कि यदि उसने सच बोला कि कुछ दिन पहले ही ट्वेल्थ में फेल हुआ है और टेंपो छुड़वाने की सिफारिश करने आया है तो शायद वह उसे अपने पास बैठाने के लायक भी नहीं कहते। अपनी हीनता को झूठ के सहारे वह मिटाना चाह रहा था। मनोज स्टेट स्टेट सर्विस में जाने के लिए पीएससी की पर, पीएससी की परीक्षा देनी पड़ती है। पीएससी में सिलेक्ट होकर डिप्टी कलेक्टर बनते हैं। सब डिवीज़न में काम करने वाले डिप्टी कलेक्टर को ही एसडीएम कहा जाता है। दुष्यंत सिंह ने बहुत सरल तरीके से उसे समझाया, सर कैसे पास करते हैं पीएससी? मनोज किसी रहस्यमयी रागे राह पर आगे बढ़ रहा था। अपनी पसंद के दो विषय लेकर परीक्षा देनी पड़ती है, साथ में जनरल नॉलेज का भी पेपर होता है, दुष्यंत सिंह ने कहा। मनोज को यह जानकर अच्छा लगा कि पीएससी में गणित और अंग्रेजी का बहुत बड़ा रोल नहीं है। दुष्यंत सिंह ने बताया कि उन्होंने मैकेनिकल से इंजीनियरिंग करने के बाद हिंदी साहित्य और इतिहास विषय लेकर पीएससी की परीक्षा पास की थी। इसके बाद वह पीएससी की परीक्षा पद्धति और पढ़ाई के तरीके के बारे में देर तक मनोज को बताते रहे। कुछ महीने पहले ट्वेल्थ में फेल हुए निराश मनोज को दुष्यंत सिंह ने दूर झिलमिलाता हुआ धुंधला सा कोई सपना सौंप दिया।
उस सपने को मन में बसाए वह अपने घर लौट आया। टेंपो को छुड़ाने की कोई सिफारिश नहीं हो पाई। कमलेश पूरे रास्ते उसको गालियाँ देता रहा। अब होते हैं ना हमारे छोटे बहन भाई, तो कमलेश उसका भाई उसको गाली दे रहा कि अरे तू जो बात करने आया था वो तो तू भूल ही गया। और बात अब पर इस वाक्य से जो ये उनके साथ ये घटना हुई, इससे हुआ क्या कि मनोज की आंखों में एक बड़ा सपना आ गया। मनोज को हमेशा अपनी तारीफ का शौक था, बट ये Twelfth Fail वाली बात इतनी जगह पे उनको पिंच करेगी कि उनके सामने बार-बार उनका फेलियर दिखाया जाएगा। ऐसे हम भी लाइफ के बहुत फेजेस में फेल हो जाते हैं। इनफैक्ट एक बार मेरे साथ भी ऐसा पर्सनल हुआ कि मैं जहाँ एडमिशन लेना चाहती थी वहाँ नहीं हुआ, बट फिर उससे बेटर कुछ हमें मिलता है। तो when you want to do good but God wants better, कि जब आप कुछ अच्छा करना चाहते हो और किस्मत चाहती है कि आप उससे भी बेटर करो। सो, uh, यहाँ तक हमारे सेवन चैप्टर कि मनोज का कैसे टेम्पू ले लिया और कैसे पुलिस वालों ने उनके साथ बहुत गलत किया। उसके बाद दुष्यंत सिंह एसडीएम ने उनके लिए एक सपना बुन दिया। अब आगे देखते हैं नेक्स्ट चैप्टर में क्या होता है। Till then take care, bye bye.